नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
शिवराज कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक आज, कई अहम प्रस्ताव पर लगेगी मुहर। प्रदेश में कैबिनेट की बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें कई अहम प्रस्ताव पर मुहर लग सकती है। राज्य सरकार जहां राज्य में मिलेट मिशन योजना लागू करेगी, वहीं गेहूं के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए मंडी शुल्क की प्रतिपूर्ति के प्रावधानों में संशोधन किए जा सकते हैं। एक दर्जन से ज्यादा प्रस्ताव पर आज मुहर लगने की उम्मीद जताई जा रही है। सत्रह अप्रैल से शुरू होगी अग्निवीर भर्ती, लिखित परीक्षा शेड्यूल हुआ जारी। भारतीय सेना द्वारा अग्निवीर भर्ती 2023 के लिए लिखित परीक्षा 17 अप्रैल से आयोजित की जा रही है। ऐसे में ये लिखित परीक्षा करीब आठ दिनों तक चलाई जाएगी, जो ऑनलाइन मोड में होगी। इस परीक्षा के लिए ग्वालियर के साथ सागर में परीक्षा केंद्र बनाया गया, जहां एक दिन में करीब तीन शिफ्ट में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। चुनाव लड़ने के इच्छुक जिलाध्यक्षों को पहले देना होगा इस्तीफा। मध्य प्रदेश बीजेपी ने आगामी चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी। भोपाल से लेकर दिल्ली तक बैठकों का दौर चल रहा है। इसी कड़ी में आज मंगलवार को भोपाल के पास राधा की ढाणी में बूथ विस्तार को लेकर बड़ी बैठक आयोजित की गई, जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा, प्रदेश संगठन महामंत्री हितानंद शर्मा शामिल हुए। फ्री और सस्ते अनाज में आई अड़चन, तीन सौ छिहत्तर राशन दुकानें बंद। फ्री और सस्ते अनाज मिलने में लोगों को अनेक दिक्कतें आ रही हैं। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग ने कई दुकानें बंद कर दी, जिसके कारण उपभोक्ताओं को राशन मिलने में अड़चन आ रही है। राशन लेने के लिए लोग यहां वहां भटक रहे हैं। हालांकि विभाग ने वैकल्पिक व्यवस्थाएं करने का दावा किया, लेकिन कई लोग राशन के लिए परेशान होते देखे जा रहे हैं। अहंकारी है राहुल गांधी, सिंधिया ने निशाना साधते हुए पूछे तीन सवाल। संसद सदस्यता जाने के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी केंद्र सरकार पर और मुखर होकर प्रहार कर रही हैं। वे अडानी के कथित बचाव पर पीएम मोदी और उनकी सरकार को घेर रही हैं। ऐसे में केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया राहुल गांधी पर सवाल उठा रही हैं। उन्होंने राहुल से तीन सवाल पूछे हैं। सिंधिया ने राहुल के लिए लिखा कि आप अहंकार से इस कदर ग्रसित हैं कि शायद इन सवालों की महत्ता भी आपकी समझ से परे है। मऊगंज को जिला बनाने के प्रारूप की अधिसूचना जारी, दस मई के बाद लेगा मूर्त रूप। राजस्व विभाग ने मध्य प्रदेश के रीवा जिले को तोड़कर नया मऊगंज जिला बनाने के प्रारूप की अधिसूचना जारी कर दी। मऊगंज तहसील को जिले का स्वरूप दिया जाएगा। इस जिले के गठन के बाद प्रदेश में कुल मिलाकर तिरपन जिले हो जाएंगे। प्रस्तावित मऊगंज जिले में रीवा जिले के तहसील मऊगंज, हनुमना एवं नई गढ़ी शामिल होंगे और जिला मुख्यालय भी मऊगंज रहेगा। मध्य प्रदेश में अहाते किए बंद, पवित्र नगरी ओरछा उज्जैन सहित पर्यटन होटल्स में खुलेंगे बार। राज्य सरकार ने शराब दुकानों से अटैच अहाते तो बंद कर दिए, लेकिन बार लाइसेंस के नियमों में फेरबदल कर रही है। आबकारी विभाग की नई नीति के तहत अब पर्यटन विभाग एवं इको टूरिज्म बोर्ड की अनुशंसा पर सस्ते में रिजॉर्ट होटल में बार लाइसेंस दिए जाएंगे। इसके तहत धार्मिक पर्यटन स्थल व हेरिटेज पर्यटन स्थल शामिल हैं।
चुनाव से पहले सीएम शिवराज ने की बड़ी घोषणाएं। आगामी चुनाव से पहले सीएम शिवराज सिंह चौहान ने सीहोर जिले के रेहटी के गौरव दिवस पर तीन बड़ी घोषणाएं की। सीएम ने रेहटी में नर्मदा नदी से पेयजल के लिए 15 करोड़ रुपए की योजना को स्वीकृत और रेहटी कॉलेज में पीजी की कक्षाएं इसी सत्र से शुरू करने का ऐलान किया। वहीं सीएम ने रेहटी में इंडोर स्टेडियम के साथ जिम की स्थापना करने और मालबिया तक के मार्ग को फोर लेन बनाने की घोषणा भी की है। तीन दिन तक छाए रहेंगे बादल, बूंदाबांदी के संकेत। मध्य प्रदेश के मौसम में बार बार बदलाव देखने को मिल रहा है। कभी तेज गर्मी और तापमान में वृद्धि देखने को मिल रही है। वहीं दूसरी तरफ बादल छाने के साथ बारिश राहत दे रही है। एमपी मौसम विभाग की माने तो चक्रवाती घेरे के प्रभाव के चलते 15 अप्रैल तक मौसम ऐसा ही बना रहने का अनुमान है और भोपाल समेत कई जिलों में 14 अप्रैल तक बादल छाए रहेंगे। कहीं कहीं बूंदाबांदी हो सकती है। इंदौर में कोरोना के सात नए मरीज मिले तो छह पूरी तरह से ठीक भी हुए। इंदौर में कोरोना के सात नए मरीज मिले। राहत की बात यह है कि इस दिन छह मरीजों ने बीमारी को पूरी तरह से हराया और कोरोना से मुक्त हुए। वर्तमान में इंदौर में कोरोना उपचाररत मरीजों की संख्या तैंतालीस है। इनमें से इक्का दुक्का को छोड़कर शेष में बीमारी के कोई लक्षण नहीं है। शहर में सोमवार को सत्तानवे नमूनों की जांच की गई, इसमें से सात संक्रमित मिले।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।